Friends, welcome to my channel Mahila Toofan. आज की मेरी वीडियो मेरी जितनी भी सखियां हैं, सहेलियां हैं, बहनें हैं, उनके लिए है। बहुत सारे कमेंट आते हैं या बहुत सारी जो मेरी सखियां हैं, शादीशुदा हैं और जो अपने पति के साथ रहती हैं, उनका ये मानना रहता है कि हमारे पति हमसे प्यार नहीं करते, हम अपना पत्नी धर्म बखूबी निभाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे पति हमसे प्यार नहीं करते। तो इसका क्या कारण है, पति प्यार नहीं करते तो हम क्या करें? तो यदि चाहती हैं आप पति का प्यार पाना सदैव हमेशा के लिए, तो कुछ गलतियां हैं जो शुरू से ही, शादी के स्टार्टिंग से ही आपको ध्यान रखनी है। तो कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो हमें ध्यान रखनी है और नहीं करनी है, भूल कर भी नहीं करनी है, तो चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है, बहुत सारे पति ऐसे होते हैं जिनका स्वभाव बहुत मधुर होता है और जो अपनी पत्नी को शुरू से ही बहुत प्यार करते हैं, लेकिन सारी पत्नी की किस्मत में ऐसे पति नहीं होते। तो कुछ पति ऐसे भी होते हैं जो कड़वा बोलते हैं, जो प्यार तो करते हैं पर जाहिर करना नहीं जानते, उन्हें घुमाना फिराना पसंद नहीं होता। तो हर किसी का नेचर अलग अलग होता है और कहा जाता है कि नेचर और सिग्नेचर बदलता नहीं है। बहुत सारे पति धीरे धीरे समय व्यतीत करने के साथ साथ उनके साथ हम समय जो गुजारते हैं तो धीरे धीरे हमारा रिश्ता मजबूत होते चला जाता है, वो समझने लगते हैं। तो इस तरह से जो उनकी करवाहट है, बोली है, उसमें सुधार हो जाता है, फिर वो हमें समझने लगते हैं। लेकिन जो पत्थर दिल होते हैं वो जीवन भर ऐसे ही रह जाते हैं। और बहुत सारे पति ऐसे होते हैं जो शुरू में तो पत्थर दिल होते हैं, लेकिन धीरे धीरे वो पिघल जाते हैं हमारी समझदारी से, प्यार से। तो पति पत्नी का रिश्ता जो है भरोसा, समझदारी पर ही टिका होता है। खासकर पत्नी की समझदारी, पत्नी का प्रेम जो है उन्हें पति को पत्नी के प्रति आकर्षित करता ही है और वो अपनी पत्नी को समझने लगते हैं। उसके बाद वो दूसरी पराई स्त्रियों तरफ देखते हुए नहीं, उन्हें ताक झाँक करने का समय ही नहीं मिलता है। तो आप अपने पति को इतना प्यार दें और समझदारी से काम लें, धैर्य से काम लें, पेशेंस से काम लें, धीरे धीरे सब कुछ ठीक होता चला जाता है। तो ये है हमारा फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट है, पति को बार बार छोड़कर मायके मत जाएं। हर शादीशुदा लाइफ में पति पत्नी अकेले नहीं रहते, परिवार के साथ भी रहते हैं। कभी कभी पति पत्नी अकेले भी रहते हैं, परिवार के साथ नहीं, बाहर शहर में। लेकिन होता क्या है कि ससुराल में जब साथ रहते हैं तो वहाँ छोटी छोटी बात पर कुछ लड़ाई झगड़े हो जाते हैं तो पत्नियां जो है उन्हें मैके की याद आ जाती है, वो तुरंत मैके चली जाती हैं। तो उनका बार बार पति को छोड़कर मैके जाना ये भी जो है पति का प्यार को कम कर देता है। और अगर हम बार बार पति को छोड़कर मैके जाते हैं तो कभी कभी ऐसा हो जाता है कि पति अपने ईगो में आ जाते हैं, पत्नी भी अपनी ईगो में आ जाती है, फिर वो पत्नी को छोड़ देते हैं कि उसे आना होगा तो खुद आएगी, और पत्नी का कहना रहता है कि पति लेने आएंगे तभी मैं जाऊंगी ससुराल। तो इसमें रिश्ता टूट भी जाता है। तो इसलिए, और इसमें तीसरे को मतलब चांस मिल जाता है, चाहे वो आपके ससुराल के पक्ष से कोई हो, चाहे कोई और सदस्य हो। तो इसलिए आपको अपने पति को छोड़कर बार बार मैके नहीं जाना चाहिए, चाहे कोई भी लड़ाई झगड़ा हो, कुछ भी हो, आपको अपने ससुराल में या अपने पति के साथ रहकर ही उस सिचुएशन को समझना चाहिए और उसका डटकर मुकाबला करना चाहिए। क्योंकि लाइफ जो है सबको आसान ज़िंदगी नहीं मिलती है, आसान बनाना पड़ता है ज़िंदगी को। तो इस बात का आप ध्यान रखें। पॉइंट है, अपने पति से ज़्यादा उम्मीदें ना रखें, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हम उम्मीद रख लेते हैं कि हमारा पति हमसे प्यार करेंगे ही, हमें हनीमून पे ले जाएंगे, स्विट्ज़रलैंड ले जाएंगे, बाहर ले जाएंगे, या हमें हमेशा रेस्टोरेंट में खाना खिलाएंगे, और हमारा बहुत केयर करेंगे, हमसे बहुत प्रेम से बात करेंगे, हमारा जन्मदिन याद रखेंगे, मैरिज डे याद रखेंगे। लेकिन रियल में ऐसा होता नहीं है। रियल लाइफ में जो है पति अपने जॉब में, अपने काम में व्यस्त रहते हैं, उनके पास इतना समय नहीं होता कि इन छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखें। उनके लिए ये छोटी बात होती है, लेकिन जो घर में वाइफ रहती है उसके लिए बड़ी बात होती है। वो चाहती है कि हमारे पति हमारी रिस्पेक्ट करें, हमें वैल्यू दें और हमारा जन्मदिन याद रखें और उसे सेलिब्रेट भी करें। तो बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना बांध के रखें, आप भी थोड़ा सा मतलब इन चीज़ों से ऊपर आएँ और अपने पति को याद दिलाएं, उसके बाद सेलिब्रेट करें। और पॉइंट्स है कि अपने समय को मतलब अपने आपका जो शादीशुदा लाइफ है तो उसमें आप अपने पति के लिए भी समय निकालें घर के काम के साथ साथ। ऐसा नहीं है कि ससुराल में बहुत सारे सदस्य हैं तो हम सबकी सेवा में लगे हैं, अपने पति के लिए टाइम ही नहीं है, तो नहीं। या आप अकेले भी रहते हैं तो आप अपने काम में बिजी, वो अपने काम में बिजी हैं, तो ऐसे रिलेशनशिप में थोड़ा सा समय निकालना चाहिए। तो हस्बैंड वाइफ को, खासकर वाइफ को, अगर आपको पति का प्यार चाहिए तो उनके लिए समय निकालें आप, और उनके साथ एक कप चाय ज़रूर पिएं और उनके साथ समय बिताएं, साथ में घूमने जाएं। कोशिश करें कि कुछ समय, कुछ पल ऐसा उनके साथ बिताएं जो उन्हें खुशी दे, क्योंकि हम समय बिताना उसी के साथ चाहते हैं जहां हमें खुशी मिलती है। तो कोशिश करें कि आप अच्छी दिखें और अट्रैक्टिव रहें और आपके हस्बैंड आप पे थोड़ा सा ध्यान दें और आपके साथ वो खुद समय बिताना चाहें और आप हंसमुख रहें, व्यवहार कुशल रहें और अपने पति के खासकर उनके खाने पीने का ध्यान रखें, क्योंकि पति लोग खाने पीने, बहुत सारे पति खाने पीने की वजह से भी थोड़ा सा मिलते हैं, घुलते हैं, तो थोड़ा सा आपको समय अपने पति को देना चाहिए, उनकी पसंद नापसंद का भी आपको ध्यान रखनी चाहिए अगर पति का प्यार पाना चाहती हैं तो। 5 पॉइंट्स है कि जब आप माँ बनने वाली हों तो उस स्थिति में बहुत सारी महिलाएं जो हैं वो मायके से कुंवारी अपनी बहन को या मामा की बेटी को या रिलेशन में कोई भी कुंवारी लड़की है तो उसे बुला लेती है। तो कहीं ना कहीं सारे पति तो नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो होता है पति जो हमारे हैं वो बहक जाते हैं या रिलेशनशिप में चले जाते हैं, उनके साथ हो जाते हैं, वो अपनी जगह बना लेती है या कुछ गलत होने की आशंका रहती है। तो ऐसे में आप ससुराल पक्ष से ननद सास को बुलाएं, अपने मायके से सिर्फ माँ को बुलाएं। तो इस चीज़ का भी आपको थोड़ा सा शुरू से ही ध्यान रखना है कि आपके पति को आपसे फुर्सत ही ना मिले, आप उन्हें कभी ऐसा चांस ही ना दें या उन्हें अकेला ना छोड़ें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video. जय हिंद, जय भारत। अपने पति का ख्याल रखें और उनके साथ इंजॉय करें, यही लाइफ है।